नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गृह जेल विभाग में दसवीं पास के लिए वैकेंसी। जिला मजिस्ट्रेट और उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम ने चौकीदार के पदों को भरने के लिए आवेदन मांगे हैं। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे ईस्ट सिंहभूम की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। बता दें, इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके अलावा उम्मीदवार Jamshedpur dot N I C dot in पर क्लिक करके भी पदों को आवेदन कर सकते हैं। साथ ही इसी लिंक के द्वारा नोटिफिकेशन पीडीएफ के जरिए भी आधिकारिक नोटिफिकेशन को भी चेक कर सकते हैं। इस भर्ती प्रक्रिया के तहत कुल दो सौ चौरासी पदों को भरा जाएगा। बता दें, आवेदन करने की अंतिम तिथि 30 सितंबर निर्धारित है। भारी बारिश में 28 लाख का स्नान घाट बहा। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाईबासा के कुम्हार टोली में रोरो नदी किनारे करीब तीन माह पहले 28 लाख रुपए से बने दो स्नान घाट बारिश में बहने के मामलों को उपायुक्त अन्यन मित्तल ने गंभीरता से लिया है। इसकी जांच के लिए दो सदस्यीय कमेटी गठित की गई है। हफ्ते भर में इनसे रिपोर्ट मांगी गई है। इस दौरान नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी को जांच में आवश्यक सहयोग करने का निर्देश दिया है। गौरतलब हो कि जिला बीस सूत्री सदस्य सह कांग्रेस नेता त्रिशानु राय ने इस संबंध में उपायुक्त अन्यन मित्तल से उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग की थी। जैक बोर्ड नाइन्थ का रिजल्ट जारी, बानवे प्रतिशत परीक्षार्थी पास। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने शुक्रवार को नौवीं बोर्ड का रिजल्ट जारी कर दिया है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने रिजल्ट जारी किया। इस परीक्षा में बानवे फीसदी परीक्षार्थी पास हुए हैं। वहीं छात्र छात्राओं का रिजल्ट भी करीब बराबर रहा। बता दें, नौवीं बोर्ड की परीक्षा में चार लाख बहत्तर हज़ार तीन सौ सतहत्तर परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इनमें से चार लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ अड़सठ परीक्षार्थी सफल हुए। वहीं छत्तीस हज़ार पाँच सौ नौ परीक्षार्थी नौवीं बोर्ड में परीक्षा में असफल रहे। परीक्षार्थी अपना रिजल्ट Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की वेबसाइट जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर देख सकते हैं। वर्ष 2022 की कक्षा नौवीं में परीक्षा में कुल चार लाख अस्सी हज़ार एक सौ दो परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन जमा किए थे, लेकिन चार लाख बहत्तर हज़ार तीन सौ सतहत्तर परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। चुनाव आयोग से अधिसूचना जारी होते ही बरहेट सीट खाली। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में राज्यपाल रमेश बैस द्वारा Hemant Soren की विधानसभा सदस्यता रद्द करने के फैसले के बाद Jharkhand की राजनीति गर्मा गई है। इस मामले में फिलहाल Hemant Soren को सीएम पद से इस्तीफा देना होगा। इस्तीफा देते ही उनका विधानसभा क्षेत्र बरहेट सीट खाली हो जाएगा। चुनाव आयोग से अधिसूचना जारी होने के बाद खाली हुए इस विधानसभा सीट पर छह माह के भीतर फिर से चुनाव कराना होगा।
बता दें, शुक्रवार को राज्यपाल रमेश बैस ने हेमंत सोरेन की सदस्यता को अयोग्य ठहराया। राज्यपाल अपने फैसले की जानकारी से केंद्रीय चुनाव आयोग को अवगत कराया जाएगा। इसके बाद केंद्रीय चुनाव आयोग राज्यपाल के फैसले के आधार पर इसकी अधिसूचना जारी करेगा। हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता रद्द। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में निर्वाचन आयोग के बाद राज्यपाल ने भी अपना फैसला सुना दिया है। बरहेट विधानसभा सीट से झामुमो के विधायक हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता रद्द कर दी गई है। बता दें, राज्यपाल शनिवार 27 अगस्त को इसकी जानकारी निर्वाचन आयोग को देंगे। इसके बाद चुनाव आयोग इसकी अधिसूचना जारी करेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर पद का गलत इस्तेमाल कर अपने नाम से खनन लीज लेने का आरोप था। इससे पहले दो दिन तक Jharkhand की राजनीति में लगातार गहमागहमी बनी रही। गुरुवार को ही चर्चा थी कि हेमंत सोरेन की सदस्यता पर निर्वाचन आयोग की रिपोर्ट राजभवन पहुँच गई है। हालाँकि राज्यपाल रमेश बैस से रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर जब इस संबंध में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें इसकी कोई जानकारी नहीं है। दसवीं पास छात्रवृत्ति के लिए करें आवेदन। दसवीं पास हैं तो छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन Jharkhand के छात्रों के लिए एक शानदार अवसर दे रहा है। सरोजिनी दामोदर फाउंडेशन एक शानदार मौका दे रहा है। बता दें, श्रीमती कुमारी शिबूलाल और श्री एस डी शिबूलाल द्वारा स्थापित सरोजिनी दामोदर फाउंडेशन से विद्याधन छात्रवृत्ति के तहत छात्रों से आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। छात्रवृत्ति दो लाख रुपए से कम वार्षिक आय वाले परिवार के बच्चों कर सकते हैं। संस्था उन परिवारों तक पहुँचने की कोशिश में है जहाँ प्रतिभा होते हुए भी बच्चे आर्थिक स्तर पर कमजोर पड़ते हैं और पढ़ नहीं पाते। बता दें, इस आवेदन के लिए छात्रों एवं छात्राओं को 2022 में अपनी दसवीं कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। वहीं पचहत्तर प्रतिशत प्राप्तांक तथा सात पॉइंट पाँच सी जी पी ए के साथ इसमें चयनित छात्रों को प्लस टू के लिए दस हज़ार रुपये वर्ष की छात्रवृत्ति मिलेगी। Jharkhand बीजेपी के 16 विधायक झामुमो के संपर्क में। Jharkhand में जारी राजनीतिक हलचल के बीच सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने विस्फोटक दावा किया है। बता दें, पार्टी के मुख्य प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के 16 विधायक उनके संपर्क में हैं। उन्होंने कहा है कि एक नेता की वजह से भाजपा के लोगों में रोष है। राजधानी रांची के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास में संयुक्त प्रगतिशील संगठन की बैठक के बाद झामुमो के वरिष्ठ नेता श्री भट्टाचार्य ने कहा है कि सरकार को कोई दिक्कत नहीं है, हम इंटैक्ट हैं, हमें 50 लोगों का समर्थन प्राप्त है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और आरजेडी के सभी विधायक मीटिंग में शामिल हुए।
ट्विटर पर हमलावर हुए Hemant Soren. राज्यपाल द्वारा सदस्यता रद्द करने के अनुशंसा चुनाव आयोग को भेजे जाने की खबर के बाद मुख्यमंत्री Hemant Soren ट्विटर पर हमलावर दिखे। शाम छह बजकर ग्यारह मिनट से उनके ट्विटर हैंडल से लगातार ट्वीट हो रहा था। हालांकि आरंभ में यह tweet Netarhat field firing range को लेकर किया गया था। इसके बाद सरकार गिराने की साजिश का आरोप लगाते हुए ट्वीट होने लगा। मुख्यमंत्री केंद्र सरकार से लेकर पीएम के ऊपर भी हमलावर दिखे। कैश कांड में शामिल कांग्रेस विधायक के खिलाफ दल बदल की शिकायत। कैश कांड में शामिल कांग्रेस के निलंबित तीन विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप के खिलाफ दल बदल की शिकायत पार्टी ने की है। कांग्रेस की शिकायत पर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने कोलकाता में रह रहे तीनों विधायकों को नोटिस भी जारी कर दिया है। एक सितंबर को स्पीकर ने तीनों आरोपी विधायकों को अपना पक्ष रखने को कहा है। स्पीकर ने अपने अधिवक्ता या मेल के माध्यम से जवाब विधानसभा को भेजने का निर्देश दिया है। Jharkhand बीजेपी का तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर मधुबन में आज से शुरू। Jharkhand में सियासी हलचल के बीच भाजपा का तीन दिवसीय प्रदेश स्तरीय प्रशिक्षण शिविर गिरिडीह जिले के मधुबन के तलेटी तीर्थ में शनिवार 27 अगस्त से शुरू हो रही है। बता दें 29 अगस्त तक चलने वाले इस शिविर में राष्ट्रीय व राज्य स्तरीय कई नेता शामिल होंगे। इस शिविर में मुख्य रूप से संगठनात्मक व वैचारिक मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि शिविर में देश, Jharkhand व समाज हित का संकल्प लिया जाएगा। तीन दिनों तक चलने वाले इस शिविर में अलग अलग विषयों पर कुल पंद्रह सत्रों का आयोजन किया जाएगा। धन्यवाद।